Good morning to all. This is Apoorv Bansal here, Meridian Commerce Classes में आपका स्वागत है। इससे पहले हमने क्या पढ़ा था? मीन मोड मीडियन, जो कि हमारा टॉपिक कंप्लीट हो चुका था। होप आपने घर जाके पढ़ा होगा, टॉपिक समझ में आ गया होगा। आज हम कुछ और मेजरमेंट्स पढ़ेंगे जो कि मीडियन पर बेसिस होंगे, जैसे Q1, Q3, octile, decile क्या होते हैं ये, आइए देखते हैं। मतलब इनका सॉल्यूशन और इनका फंडा बेस होगा मीडियन पे, इसलिए उनको बोलते हैं मीडियन पर आधारित अन्य माप। आइए देखते हैं कैसे होगा ये। हमारा टॉपिक का नाम है other measurements based on median. Other measurements based on median. आइए देखते हैं क्या-क्या होता है। इनके अपने अलग-अलग सबके फॉर्मूले हैं, इसलिए अपन फॉर्मूले को टेबल फॉर्म में लिखते हैं, जिससे आपको इजी रहेगा। हमारी तीन तरह की सीरीज होती है, इंडिविजुअल, फिर आती है हमारी डिस्क्रीट सीरीज, देन आती है हमारी कंटिन्यूअस सीरीज। ठीक है, अब इनके फॉर्मूले देखते हैं। सबसे पहला हमारा आइटम होता है Q1। इसका मीन क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है क्वार्टाइल। क्वार्टाइल मतलब होता है चतुर्थक। चतुर्थक को अगर हम समझें तो हमारा इसका मीन होता है क्वार्टाइल। हिंदी में इसको बोलते हैं हम चतुर्थक, जिसको हम डिनोट करते हैं, इसका साइन होता है क्यू। क्या होता है इसका मीन? जस्ट सपोज ये हमारी एक लाइन है, जिस तरह मीडियन में हम दो पार्ट करते थे, मीडियन के फॉर्मूले में डिवाइड बाय टू करते थे, उसका मतलब क्या था? किसी सीरीज को या किसी लाइन को दो भागों में बांटना। लेकिन जैसा कि नाम से ही क्लियर है, क्वार्टाइल, क्वार्टाइल मतलब चतुर्थक, मतलब किसी भी सीरीज को चार भागों में बांटना।
One, two, three and four. इसलिए हम यहाँ फॉर्मूले में डिवाइड में फोर लगाते हैं, ठीक है। इसलिए हम फॉर्मूले में डिवाइड में क्या लगाते हैं? फोर। इसी तरह हमारे को क्वेश्चन में पूछा जा सकता है Q one, three, two, four, but अधिकतर हमें पूछा जाता है क्यू वन और क्यू थ्री। हमेशा जब भी चतुर्थक की हम बात करेंगे, क्वार्टर्स की हम बात करेंगे, तो ऑलवेज हम बात करेंगे क्यू वन की एंड क्यू थ्री की। अगर क्वेश्चन में बोला है अपर क्वार्टाइल और लोअर क्वार्टाइल, तो भी हमें क्यू वन और क्यू थ्री निकालना है। ऐसा बोला हो फर्स्ट क्वार्टाइल और लास्ट क्वार्टाइल, तो भी हमें क्यू वन और क्यू थ्री ही निकालना है, ठीक है। इसके अलावा अब इसका फॉर्मूला देखते हैं। हमने एक टेबल ड्रॉ की है। सबसे पहले हम बात करते हैं क्यू वन की। हमारा इंडिविजुअल सीरीज में मीडियन का फॉर्मूला होता है एन प्लस वन डिवाइड में टू, लेकिन यहाँ क्वार्टाइल है, जैसा कि अभी हमने सीखा, क्वार्टाइल मतलब फोर पार्ट करना, इसलिए फॉर्मूले में क्या आ जाएगा फोर। और जिस तरह क्यू वन है तो इंटू में क्या लग जाएगा वन। अगर यहाँ क्यू थ्री होता तो इंटू में क्या लगता, थ्री लगता, ठीक है। इसके बाद आगे का प्रोसेस क्या होगा, हमें क्यू वन कैसे मिलेगा, उसको हम एग्जाम्पल में समझेंगे। इसके बाद हमें क्या रिसीव हो जाएगा, क्यू वन। क्यू वन को रिसीव करने के लिए हमारे पास इक्वेशन होती है, जो कि एक फॉर्मूला नहीं है, वो एक इक्वेशन है, इसलिए अपन उसको क्वेश्चन में समझेंगे, ठीक है। इसी तरह अगर हम बात करें डिस्क्रीट सीरीज की, तो डिस्क्रीट सीरीज में भी सेम फॉर्मूला चलता है, एन प्लस वन डिवाइड में फोर इंटू में वन। लेकिन मैंने आपको बोला था डिस्क्रीट और कंटिन्यूस में नया क्या आता है इंडिविजुअल से कंपैरिजन में, फ्रीक्वेंसी। इसलिए जहां भी फ्रीक्वेंसी मिल जाए वह एन का मीन चेंज हो जाएगा। एन का मीन क्या हो जाएगा, टोटल ऑफ फ्रीक्वेंसी। फर्दर इसके बाद हमें क्यू वन कैसे मिलेगा, इसको हम क्वेश्चन में समझेंगे क्योंकि यहाँ लिखना पॉसिबल नहीं है। इसके बाद इसके बाद हम निकालेंगे, अच्छा ये सब जो हम चीज़ें निकाल रहे हैं, ये निकाला है हमने स्मॉल क्यू वन, यहाँ भी हमने यही निकाला है, और यहाँ जो हम निकालेंगे किस तरीके से निकाला जाएगा हमारा, आइए ये हमने निकाला था क्यू वन, यहाँ भी हमने स्मॉल क्यू वन निकाला है, और यहाँ स्मॉल क्यू वन निकालने के लिए एन बाय फोर इंटू में वन। लेकिन जिस तरह यहाँ सिंपल प्रोसेस था, दोनों के स्मॉल क्यू वन निकाले और हमें आंसर मिल जाएगा, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। जैसा मीडियन के कंटिन्यूस सीरीज में हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था, याद आया, L one plus I upon में एफ वाला फॉर्मूला, जी हाँ वही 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 चीज़ हमें यहाँ पर अप्लाई करनी है। Q one equal to L one plus I upon में एफ। मीडियन में क्या था, एम माइनस सी था ना, लेकिन यहाँ पर हम स्मॉल क्यू वन निकाले हैं तो क्यू वन माइनस सी हो जाएगा।
इन सब का मीन आपको पता है। L1 मतलब लोअर लिमिट, आई मतलब क्लास इंटरवल, एफ मतलब फ्रीक्वेंसी, Q1 हमें यहाँ से रिसीव होगा और C मतलब होता है हमारा जो भी क्वार्टाइल ग्रुप होगा उसकी CF के जस्ट ऊपर वाली CF, ठीक है। अभी आप फॉर्मूले समझिए, इसको क्वेश्चन में समझेंगे और ज़्यादा समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह हमारे आगे फॉर्मूला बनता है। अच्छा, अगर Q3 की बात करें तो Q1 और Q3 में क्या चेंज होगा? Q1 और Q3 में चेंज होगा कि जहां जहां वन लिखा है हमने, Q3 में क्या हो जाएगा, वहां पे थ्री हो जाएगा, ठीक है। और स्मॉल Q1 की जगह हम क्या कैलकुलेट करेंगे, स्मॉल Q3, ठीक है। तो मैं Q3 नहीं लिख रहा हूं, डायरेक्ट हम चलते हैं। एक और आता है हमारा क्वांटाइल, जिससे हम बोलते हैं पंचमक। क्या बोलते हैं? पंचमक। आइए समझते क्या होता है। मैंने एक वर्ड यूज किया है क्वान क्वांटाइल। क्या वर्ड यूज में लिया है? क्वांटाइल। क्वांटाइल को हम हिंदी में बोलते हैं पंचमक, ठीक है। जैसा कि नाम से ही क्लियर है, क्या सुनाई में आ रहा है? पांच। क्वांटाइल मतलब पंचमक मतलब पांच। सीरीज को पांच भागों में बांटना, ठीक है, one two three four and five. तो क्या चेंज आएगा? जिस तरह हमने क्वार्टाइल के फॉर्मूले में अपॉन में फोर लगाया था, यहाँ क्या लगाएंगे? फाइव लगाएंगे। और जो हमें पूछा हो कि one two three four five, मतलब या तो क्यू क्यू हम इसको किससे डिनोट करते हैं? क्वांटाइल को हम डिनोट करते हैं क्यू एन से, ठीक है। अब जस्ट सपोज हमें क्यू एन पूछा है तो यहाँ लिखा हुआ होगा Q N two, Q N. अगर हमें तीसरा पंचमक थर्ड क्वांटाइल पूछा है तो यहाँ क्या लिखा हुआ होगा? क्यू एन थ्री, ठीक है। इसको हम क्वेश्चन में समझेंगे अभी, अभी आप फॉर्मूले समझिए। इसी तरह यहाँ मैं बात करता हूँ क्वांटाइल की। जस्ट सपोज मुझे यहाँ पूछा है क्वांटाइल थर्ड पूछा है तो क्या फॉर्मूला अप्लाई करेंगे? देखिएगा, वही एन प्लस वन अपॉन में क्या जाएगा? फाइव जाएगा, और इंटू में क्वांटाइल थर्ड पूछा है इसलिए हमने क्या लगा दिया? थर्ड लगा दिया। इसी तरह यहाँ पर सेम फॉर्मूला, लेकिन एन का मीन चेंज होता है यहाँ पे फाइव इंटू में थ्री, और यहाँ पर अच्छा ये सब हमने क्या निकाले थे? स्मॉल क्वांटाइल थ्री, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखना, क्वेश्चन में और क्लियर कर दूंगा मैं। Small Q N three, small Q N three. अब यहाँ पर कैसे निकालेंगे? स्मॉल क्यू एन थ्री निकालने का फंडा है एन बाय फाइव इंटू में थ्री। उसी तरह क्यू एन थ्री का फॉर्मूला क्या बन जाएगा? L one plus I upon में एफ़ इंटू में Q N minus C sorry Q N three कर लीजिए इसे, ठीक है? इसके बाद आगे चलते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं हमारे पास, ठीक है? अब जैसे ये क्यू एन था, उसके बाद हमारे पास आता है ओ ये एक नया वर्ड आया है, इसको समझते हैं क्या होता है? ओ मतलब होता है, इससे हम समझते हैं, ओ मतलब हम इसे बोलते हैं ऑक्टाइल, हिंदी में इसे बोलते हैं अष्टमक। जैसा कि नाम से ही साउंड से ही क्लियर हो रहा है, आठ मतलब सीरीज़ को आठ भागों में बांटना, एट पार्ट में डिवाइड करना, इसलिए फॉर्मूले में क्या चेंज आएगा, अपॉन में क्या लग जाएगा, एट, और जो पूछा है फॉर्मूले में क्या चेंज होगा, अपॉन में लगेगा एट, और जो पूछा है one two three four five six seven eight, इनमें से कुछ भी एक पूछा जा सकता है, और इसको हम डिनोट किससे करेंगे, ओ से। जस्ट सपोज़ हमें ओ सिक्स पूछा है तो हम क्या लिखेंगे, ओ सिक्स लिखेंगे, ठीक है। फॉर्मूला समझते हैं इसका। जस्ट सपोज़ हमें ओ सिक्स पूछा है तो हम यहाँ फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, एन प्लस वन अपॉन में क्या होगा, एट, क्योंकि अष्टमक है, ऑक्टाइल है, और इंटू में सिक्स, यहाँ भी उसी तरह एन प्लस वन अपॉन में एट इंटू में सिक्स, और यहाँ स्मॉल ओ सिक्स का फॉर्मूला होगा एन प्लस, सॉरी यहाँ सिर्फ एन होता है, एन अपॉन में एट इंटू में क्या जाएगा सिक्स, और बड़ा वाला फॉर्मूला क्या बनेगा कंटिन्यूस सीरीज में, O six equal to L one plus I upon में एफ इंटू में ओ सिक्स माइनस सी, ठीक है, क्लियर। इसके बाद और बचता है हमारे पास अगला टॉपिक, जिसे हम बोलते हैं और डिनोट करेंगे डी से। डी मतलब क्या होता है, आइए समझते हैं। डी मतलब होता है हमारा डेसाइल। क्या मतलब होता है हमारा, डेसाइल, ठीक है, जिसे हिंदी में बोलते हैं दशमक। क्या बोलते हैं, दशमक। जैसा कि नाम से ही क्लियर है, दस आ रहा है तो फॉर्मूले में अपॉन में क्या चला जाएगा, दस, और इसे हम डिनोट करते हैं डी से, ठीक है। और जो पूछा है वन टू थ्री कुछ भी पूछा जा सकता है। जस्ट सपोज़ हमें यहाँ पूछा है डी नाइन, तो फॉर्मूले में क्या चला जाएगा, इंटू में नाइन चला जाएगा, एज कॉमन जैसा चला रहा है, ठीक है। आइए इसका फॉर्मूला लिखते हैं। जस्ट सपोज़ हमें डी नाइन पूछा है तो फॉर्मूले में क्या जाएगा, एन प्लस वन अपॉन में टेन इंटू में क्या चला जाएगा, नाइन, क्योंकि हमें डी नाइन पूछा है। यहाँ भी सेम चीज़, एन प्लस वन अपॉन में टेन इंटू में क्या चला जाएगा, नाइन, ठीक है। और यहाँ पर स्मॉल डी नाइन कैसे निकालेंगे, पहले एन बाय टेन इंटू में क्या पूछा है हमें? नाइन पूछा है। और बड़ा वाला फॉर्मूला क्या बन जाएगा यहाँ पर? डी नाइन इक्वल टू में L one plus I upon में एफ़ इंटू में स्मॉल डी नाइन माइनस में सी ठीक है? ये डी नाइन है, ठीक है? इसके बाद एक लास्ट टॉपिक बचता है इसी में, जिसे हम बोलते हैं पी पी मतलब होता है, समझते हैं इसको। पी मतलब हम बोलते हैं परसेंटाइल ठीक है? जिसको हम बोलते हैं हिंदी में शतमक। क्या बोलेंगे परसेंटाइल को? शतमक। जैसा कि नाम से ही क्लियर है, क्या आ रहा है? हंड्रेड। तो फॉर्मूले में क्या जाएगा? N plus one divide by hundred और जो पूछा है हमारे को, ठीक है? इसको हम डिनोट करते हैं पी से। जस्ट सपोज़ हमें पूछा है पी नाइन्टी तो इंटू में क्या चला जाएगा? नाइन्टी चला जाएगा, ठीक है? आइए इसका फॉर्मूला समझते हैं। अब हमको जस्ट सपोज़ फॉर्मूले में पूछा है क्वेश्चन में पी नाइन्टी के बारे में तो हम क्या फॉर्मूला लगाएँगे? N plus one N plus one upon में क्या चला जाएगा? हंड्रेड और इंटू में क्या जाएगा? नाइन्टी जाएगा। इसी तरह यहाँ पर एन प्लस वन अपॉन में हंड्रेड और इंटू में क्या जाएगा? नाइन्टी। ठीक है, ये फॉर्मूला क्लियर। इसी तरह अगर हम यहाँ स्मॉल पी नाइन्टी निकालेंगे पहले तो क्या जाएगा? एन बाय हंड्रेड इंटू में नाइन्टी और मेन जो पी नाइन्टी है उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा? L one plus I upon में एफ़ इंटू में पी नाइन्टी माइनस सी ठीक है? तो आज हमने कौन कौन से टॉपिक सीखे? आइए एक बार देखते हैं वापस। आज हमने सीखा है other measurement based on median कौन कौन से होते हैं? Q1 जिसको क्या बोलते हैं हम? Q मतलब होता है क्वार्टाइल्स चतुर्थक। Q1 जिसका फॉर्मूला होता है n plus one divide by four one है तो इंटू में क्या चला जाएगा? वन और इसी की जगह पूछा होता है Q3 तो इंटू में क्या जाएगा? Q3 उसी तरह हमारा कंटिन्यूस सीरीज़ में स्मॉल क्यू वन निकालेंगे तो एन बाई फोर फिर बड़ा वाला फॉर्मूला उसके बाद क्वांटाइल थ्री पूछा था क्वांटाइल मतलब होता है पंचमक। पंचमक मतलब पाँच भाग करना फाइव पार्ट करना अपॉन में क्या चला जाएगा? फाइव उसके बाद हमने सीखा था ऑक्टाइल ऑक्टाइल मतलब अष्टमक, आठ। तो एट पार्ट करना तो अपॉन में क्या चला गया? एट चला गया और इंटू में जो हमको पूछा है सिक्स पूछा है तो सिक्स फाइव पूछा है तो फाइव ठीक है? उसके बाद डी नाइन डी मतलब होता है डेसाइल मतलब दशमक। अपॉन में क्या चला गया? दस और इंटू में जो पूछा है नाइन पूछा है तो नाइन ठीक है?
उसके बाद लास्ट टॉपिक आता है हमारा परसेंटाइल। परसेंटाइल मतलब शतमक, शतमक मतलब सौ, अपॉन में क्या चला गया सौ, और इंटू में जो हमको पूछा है वो वाला टॉपिक चला जाएगा, ठीक है।